कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं किस्टन लाल और आप देख रहे हैं आज जी किस्टन एजुकेशन यूटूब चैनल जल्दी से सभी वी देर थी लाइव आजएगा आज के सुबह आठ बजे वाली क्लास का मैं टाइम होगे आप सब को मालूम होगा सुबह आठ बजे हमारे ज कि क्लास तो हम जो चला रहे हैं आगामी अर्मी एक्जाम को मद्दे नजर रखते वें जीके और जीएश का हमने कहा था तीस आपको प्रेक्टिस एट करवाने वाले तो आज हमारा प्रेक्टिस एट नमस्की का रहेगा तीन और साइंस का 11 बजे होगा तो 11 बजे लाइवा हम पेपर की सर्वात करें जल्दी से लाइव आजएगा सभी विद्याति और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिगा और साथ साथ अपना इसकोर लाइव चैट में बताते रहेगा आपके कौन सा क्यूसन राइट होते हम भी जान पाई जड़े आगे बढ़ते हैं फैस्ट यही आपको पता है क्या लBig लगाती है क्या लिग लगांती घ्ति के कारण होता है तो यह उसके कारण होता है आप को दयान रखना परिकर्mmm गर् туда HAid concerns है आट गर एक तो भी आपको दियानकना दिन रात की बात करें तो वो परीवर्तित होता है जो उसकी परीवर्मन का इक कोँ सा गुरुणन गति पर्थी की जो गुरुणन गति यानि अपने अक्स पर गोंबती है उस गति करकारन दिन रात मनते है अब बात कर लेते हैं पर्थी को परिकर्मा करने में सुरिय कितना समय लगता वह आपको पता उना चाहिए तीन सो पैंशाट सई ये नोट कर लिए गाई बार एक्जाम ये आ जाता है तीन सो पैंशाट सई एक बोटे चार दिन लगता है आपको पता है जो दिन रात बनते हैं वहापको पता कि इस परिवर्मन गति के कारण में तो पर्त्य अपनी एक्सपर गोड़न एक पूरा कितने में समय में करता है वह आपको पता होगा जल्ली इस पताने कोशीज करीगा यह करता है लगबग 24 गंटों कितने 24 गंटों में आप पूरा-पूरा लगबग मान सकते हैं ठीक है द्यान लख समय लगता है यानि पर्त्य की परिकर्मा करने में चंद्रमा लेता है 27 दिन लगबग 8 गंटे कितना लेता है 27 दिन और 8 गंटे लेता है तो यह भी आपको याद रखने चलिए दोस्तों अगला क्यूस्टन में बात कर लेते हैं दो आपकी स्कूं के सामने जल्दी से सभी व बात कर लेते हैं लोक दूब दल्दोने दोजार 64 में दिखा ने है बता कितने बात हों के तो VAद दिखा हाए रहा है तो यह आपको याद रखने है चलिए दोस्तों आगे बड़े अगला क्यूसन मेर बात कर लेते हैं 3 आपके सामने क्या दिर्का है बाकड किम नांगल प्र देने कोशिज करेगा बाकला नांगल प्रियोजना हो किस नदी पर है तो ये बात कर लेते हैं आपको पता होगा बाकडा है ठीक है बाकडा नांगल प्रियोजना तो ये आपको जल्दी से बताने कोशिज करेगा जो अफसन नमर डी बता रहे हैं कुंसा सतलज नदी बिलकुल उनका ज़ाब सही पर बात कर लेते हैं शत्लंद नधी पर जो बांध बंद बंद cyclo hyab लेकान की बांद किस नधी पर है पर बिंद सामिर तो तो dropsa important आप याद रखेगा अब बात कर लेते हैं एक आपको बताओगा सरदार सरोवर बांद यह इंपोर्टेंट है सरदार सरोवर बांद तो यह किस नदी पर जल्देश बताएगा सरदार सरोवर देखते कौन-कौन भी दे सरोवर बांद तो यह है आपका किस नदी पर है नर्मादा नदी का उद्गम इस्तल किया है तो मैंने कल यह आपको क्लास में बताई था नर्मादा नदी का उद्गम इस्तल है अमरकंटक की पाड़िया और नागाजन सागरबांद की बात करें तो वह एकृष्णा नदी पर तो यह सारे आपको याद रखना है वैदी इंपोर्टेंट किसने चलिए आपको यह भी ध्यान रखना है बागड़ा नागल प्रियोजना है वो मुखेत है तीन राज्यों से समझ दिता है हम बात करें तो रास्तान पंजाब और हरियाना की स्विक्त प्रियोजना है चलिए दोस्तों आग कहां सीरोई आपको पता है रास्तान का एक जिला है तो यह इंपोर्टेंट किसने याद रखेगा माउंट अबू रास्तान में पढ़ता है सीरोई में ठीक है अब बात कर लेते हैं यह मंदिर है बहीं है अब यह हम बात करें दिल्ली में क्या है दिल्ली में आपको याद आ किस दर्म को समर्पीत है यह भी आपको याद रखना है पिछे एक एक्गरामें ऐसे आगया था सरुणमंदीर का समद किस दर्म से है तो आपको देयन रकना है सिक दर्म से सममदीत है और आपको बताब Вамरी तरषर में जल्या वाला बागःते है तो ताज महल का निर्मान करवाय था साँज आने अपनी जो पत्नी थी मुम्ताज उसकी याद में करवाय था चलिए दोस्तों आगे बड़े एगला क्योशन नमर बात कर लेते हैं पांच आपके सामने क्या दिर्क है राजेपाल पद के चैने तो नियूनतम निर्दारित आयू सीमा कितनी होती है तो ये तो आप सब को पता है होगा बहुती आसान क्योशन है यानि राजेपाल पद के लिए नियूनतम आयू सीमा की बात करें तो वो 35 वर्ष होनी थी और राष्ट पती के लिए नियुन्तम ऐयू 35 वर्स होती है कि आपको याद रिखना बात कर लेते हैं यहीं है कि राहत को नूपसीस वर्स होनी है और नोकसवा के सदस्य पर चीद्वारा बात कर लेते हैं किया जाते हैं यह आपको याद रखना आपको पता हो बात कर लिदिए आपको पताओगा नोक किया जाते हैं लोक सवाइन कि दौराल शाहिके दो आंगेल सक्वाइर स Commerce sehe आपको य settay याद राइस स्वेदानिक पन्सका वह किसे बाठत मनागरी कोघभाको ब्रहत होता कों होता है व उपराष्ट्रपती होता है वरतमाने उपराष्ट्रपती कौन है वेके यां नाइडवतु को याद रखना है नफ़ राज्य सभा के सद Mormon की निणत मौहाई आपके कितनी ऊनी चाहिए राज परदानमंत्रिया लोक्स्रबा के सदस्यों के लिए 30 वर सोनी चीए और एक मेने बता है राज्यस्रबा के सदस्यों के लिए 30 वर सोनी चीए चलिए दोफ आगे पड़े अगला क्यूशन नमर बात कर लेती है जल्दी से सभी विद्यारत इसका भी लाइव चैट में जवाब बात कर लेती है यहां से आपको पता होगा याद आ रहा होगा गोवा की बात करें तो यह है बारत का चेतरफल की दर्श्टी से सबसे चोटा राजे और बड़ा सबसे बड़ा की बात करें चैतरफल में तो वो है राज़तान और जन संक्या में बड़े की बात करें तो वो कोन है उत्तरपरदेश यूपी है जिसकी राज़दानी क्या आपको पताओगा उत्तरपरदेश की राज़दानी लखना हुए जिसे नवाब का जात कैसे आपके सामें दिरखाए खूता की राजदानी talking सधर की राजदानी कौन सा से कोलकाथ का था हूँ 2011 आपको पता हूँ पहले भाटकी राजदानी 1911 से पहले क्या हुआ करता था कोलकाता हुआ करता था और 1911 में कोलकाता से नई दिली राजदानी इस्ताना अंत्री तुआ था ये क्यूसन भी काफी बारा आ चुका है आगे बात कर लेते हैं आपको दिखाई दे रहोगा एमदाबाद अभी बता रहा था भारत का मैंसेश्टर की किसे का जाता है अमदाबाद को का जाता है गुलाबी नगरी जैपूर होई गा अरब सागर की रामनी की बात करें तो वह है कोची तो यह बहुत सारी मैंने क्यूसन बता है मुंबई आपको बता है महराष्ट की राजदानी है चलिए दोस्तों आगे बड़े अगला क्यूस था जाफ के बता है अगे याथ आच अगरणी को इसे बने पता है महात्मा गांडी किया था डांडी मार्च यानि नमक कानून के खिलाफ जो डांडी यात्रा सुरू की थी महात्मा गांदी ने अपनी आस्रम था जो कहां था आस्रम आपको पता है साबरमती आस्रम था जो की एमदाबाद में वहीं से सुरू की थी डांडी यात्रा जो 1930 में की थी ये भी आपको याद रखना 12 मार्च 1930 को की थी और बात कर लेते हैं ऐसे योग अंदोलन की सरुवात कब हुई थी ये भी important question मनता है काफी बारा आज चुका है ऐसे योग अंदोलन की बात करें तो वह बहुत था 1920 में कब बहुता ऐसे योग अंदोलन की सरुवात गांदी जी द्वारा कब की थी वो की दिज गई थी 1920 में और 22 तक चला था ठीक है अगला 1916 में आपको याद आरा हूगा होम रिल यह इसकी स्थापना ने की थी होम रूल लीग जल्दिस बताएगा होम रूल लीग की स्थापना किसने की थी ये की थी बाल गंगादर तिलक और एनी बे था ये भी आपको याद रखने है चलिए दोस्त आगे बड़े अगला क्यूसर नमर बात कर लेते हैं नो आपकी स्किंग के सामने है जल्दी से सभी विद्यारती इसका विलाजीचेड में जवाब देने की कोशिश करेगा क्यूसर आपको क्या दे रखा है इतिहास का जनक की स उसका जाए और श्यूक मैंद्य को चाजाता है कि होता जनक क्यूसर आपको याद रखने चलिए दोस्तों आगे अगला क्यूसरण नमर बात कर लेते हैं कंगारू किे बात करें तो वह रृष्ट ये बात करें तो ये बात गंजा इगल है और आपको यहां भी नेपाल का राष्ट पस्वाप को बता होगा गाय है तो यह सारी किशन आपके इंपॉर्टेंट बनते है जापान कि राजदानी टोकियो है यह भी आपको याद रखना है बैद इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट में फिक्त बता रहा कर दीजिएगा हमारा सपोर्ट ऐसे बढ़ाते रहीगा आप चलिए अगला क्योंस नमर 11 आप के सामने दे रहा क्या है राजा राम मुहिंदराई का समझ किस यह तो राजा राम मुहिंदराई किस का इस्तापना की थी जल्दी से बताने को सिज़ करेगा उन्होंने की थी बरम समाज की इस्तापना जो अपसन नमर क्या बता रहें सी बता रहें बिलकुन का उत्तरसी है और बात कर लेते हैं आर यह समाज की इस्तापना किस ने की थी स्वामी दयानन्द सरस्वती ने की थी जिन्होंने एक नारा भी दिया था वेड़ कोमेंट करके बताना है कि इन दोनों की स्टापना किस ने की थी यानि प्रास्त, समाज और वेधानत समाज इसको आप कलास्पूरी होने के बाद आप का हो रख रहेगा कोमेंट करके बताना है चले दोस्तों अगला क्युस्त नमर बारा आपके स्कीन के सामने क्या दिर्ख है 44 सुविदान संसोदन द्वारा किस मूल अधिकार को समापत कर दिया गया पहले बात तो कर लेते हैं 44 सुविदान संसोदन कब हुआ था कि उसने ऐसे भी आ सकता है तो वह वह था 1978 में अब बात कर लेते हैं तो वह सुविदान संसोदन में किस मूल अधिकार को अटा दिया गया था तो संपति का अधिकार था उसको अटा कर क्या बना दिया गया कानूनी अधिकार बना दिया गया अब बात कर लेते हैं जो मूल अधिकार है वो किस देश के सविदान से लिए गए वह से उक्तराष्ट अमेरिका से लिए गए तो आपको ये भी याद रखना है वारत के सविदान में मूल अधिकार कहां से लिए अमेरिका से लिए गए और निती निदे शक्तत्वा आइरलेंड से लिए गए चलिए दोस्तो अगला क्यूशन नमर 13 आपके स्किंग के सामने जल्दी से सभी वी दरती इसका भी लाइव चेट में जवाब देने की कोशिश करेगा चलिए दोस्तो आगे बड़े अगला क्यूशन नमर बात कर लेते चोध आपके स्किंग के सामने जल्दी से सभी वी दरती इसका भी लाइव चेट में जवाब देने की कोशिश करेगा परोश थीश दवन अंतरिक्स के अंदर जो निमलिक्ट में से किस राजे में तो यह आप सब को पताओगा कहा है सरी हरी कोटा यानि हम बात कर लेते हैं अंदर पर्देश में जो अफसन नमर भी बोल रहे हैं बिलकुन उनका जवाब सही है अब बात कर लेते हैं केरल की साक्सरतादर्स बारत में सरवादिक है और सबसे कम साक्सरतादर्स बियार किया यह भी आपको याद रखना है तो यह बहुत इंपोर्टेंट क्यूसन बन रहे हैं आप सभी नोट कर लीजिगा अब बात कर लेते हैं अंतरस्टिय अंतरिक्स क्या आपको याद रखना है जो भारतिय शोरी बारतिय अंतरिक्स अनुसंदान संगठन यानि इस्रो आईए इस्रो की बात कर रहा हूं मैं इ इसकी बात कर लेते हैं इसका मुख्या लिका है तो आपको याद रखना ही है बेंगलुरू में और इसकी स्थाप में कब गीर गी थी गुनी सो नेंतर में विक्रम साराबाई के द्वारा की गी थी चलिए दोस्तों अगला क्यूसन नुमर 15 आपके सामने जल्दी से सभी वि मिनार किस देश का रश्ट्री समारक है तो यह आप सब को पता होगा इटली में जो की मिनार कहा है इटली में अब बात कर लेते हैं आपको पता होगा है पिस्सा की जो की मिनार है वो कहा है इटली में और बात कर लेते हैं आपको पता होगा फ्रांस की राजदानी क्या है प जयाद रिखने यह थी दोस्तों आज की जीके किलास कैसी लगी कॉमेंट करके जूर बताएगा उमीद करता हूं कलास आपको अच्छी लगे तो कलास को लाइक करके जाए और क्यारा बज़े जो जीएश की कलास होगी वह भी लेना मत बूलेगा चलिए दोस्तों के बारे में नहीं थेंक यू पर वाचिंग जया हिंद जया बार्थ